दोस्तों, आज मुझे पहली बार पता चला, जब मॉर्निंग में कहीं जाना हो और ब्रेकफास्ट आपको रेडी ना मिले और ना ही टिफ़िन, तो आपका क्या हाल होता है। भूख के मारे मेरे हाथ कांप रहे थे और फिर भी देखो मैंने कैसा टेस्टी ब्रेकफास्ट बनाया है। इतना crispy और मज़ेदार मसाला डोसा और साथ में मैंने बनाई नारियल की चटनी। क्योंकि कुछ भी हो, स्वाद के साथ कंप्रोमाइज़ तो हम कर ही नहीं सकते। तो इसके लिए क्या लेंगे, सबसे पहले मैंने लिया एक कप सूजी, कैसे भी हो बारीक या मोटी वाली आप ले लें। एक टेबलस्पून लेंगे इसमें बेसन और एक से दो टेबलस्पून आप ले लो नॉर्म नॉर्मल आटा जिससे आप रोटी बनाते हैं। मैंने डेढ़ चम्मच लिया है टेबलस्पून। अब हमने क्या किया, इसको एक से दो मिनट तक मिक्सर जार में चला दिया और जब तक आप देखोगे ये काफ़ी बारीक हो जाएगा और इसका दाना ख़त्म सा हो जाएगा। अब सूजी भी बारीक हो चुकी है तो इसे निकाल लेंगे एक बोल में। मैंने निकाला है पतीले में। अब जितनी सूजी ली थी यानी एक कप, उतना ही मैंने ले लिया ये कर्ड, जो कि ना तो ज़्यादा खट्टी थी, ठीक ठीक थी ये, और फ्रेश होनी चाहिए तो ज़्यादा अच्छा है, हमारा डोसा बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब इससे बनाएंगे एक घोल। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला दें ताकि इसमें जो गुठली हो वो ख़त्म हो जाए। और देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल स्मूथ तैयार हो गया। अब क्या करेंगे, अब बस इसको ढक कर साइड में छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। और उतनी देर हम खाली थोड़ी रहेंगे क्योंकि हमें तो आधे घंटे में ही बनाना है। तो ये आलू जो कि पहले से बॉईल किए हुए पड़े थे मैंने ले लिए हैं और इसे किसी भी ग्लास या फिर आप आलू का आलू मैशर ले लें और उससे से मैश कर लें। मैंने तो ये लिया है ग्लास नॉर्मल वाला और इससे मैंने अच्छे से इसे पीस लिया क्योंकि काटने वाटने का तो मेरे पास टाइम नहीं था। अब क्या करेंगे, एक बड़ी चम्मच यानी मीडियम चम्मच, क्योंकि हमें हेल्थ के साथ भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना, तो लीजिए ये थोड़ा सा इसमें डालेंगे ऑयल और इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच ज़ीरा। जब ज़ीरा तड़कने लगेगा तो इसमें डाल देंगे, क्या डालेंगे, इसमें डाल देंगे ये एक चौथाई चम्मच हींग। हींग ज़रूर से डालें, बहुत अच्छा सा टेस्ट आपके मसाले में आएगा। एक छोटी चम्मच ही इसमें डाल देंगे राई, राई ना हो तो सरसों डाल देना। अब ये देखिए मैंने लिया है एक रेड चिली, ज़्यादा ना लें क्योंकि ज़्यादा तीखा हो जाएगा। इसको डालने के बाद एक छोटी चम्मच मैंने डाला है चने की दाल। चने की दाल पहले डाल लें, उसके बाद डालें एक छोटी चम्मच उड़द की दाल, क्योंकि उड़द की दाल जल्दी से पक जाती है। अब इसमें डालेंगे आठ दस करी पत्ता और एक ग्रीन चिली।
सभी चीज़ों को डालकर जब अच्छे से खुशबू आने लगे तो मैंने इसमें डाला एक इंच बारीक कटी हुई अदरक और एक छोटा अनियन, उसे भी आप इसी तरह से काट लें। प्याज को ट्रांसलूसेंट होने तक ही पकाएंगे। सभी चीज़ों को हिलाते हुए पकाएंगे। आपको क्या बताऊं कितनी अच्छी सी खुशबू आ रही है। आज तो बिल्कुल मस्त ब्रेकफास्ट खाने को मिलेगा। बस हमारे जो प्याज थे वो पकने ही वाले हैं। इसे पकाते हुए हमें तीन मिनट हो चुके हैं। बस इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी और आधी छोटी चम्मच रेड चिली पाउडर। आप मिर्च को अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब सॉल्ट भी इसी स्टेज पर आप डाल लेना, आधी छोटी चम्मच ही। और ये हमने डाले हैं चार आलू उबले हुए जो हमने अभी मैश किए थे। आप चाहें तो बारीक काट भी सकते हैं, लेकिन मुझे तो इसी तरह का ही पसंद है, तो मैंने वैसे भी मेरे पास टाइम भी कहाँ है, मुझे तो इसे पकाना है बस आधे घंटे में। अगर ज़्यादा देर हो गई तो मुझे अपना टिफ़िन पैक कर कर घर में ही खाना होगा। तो लीजिए, ये हमारा आलू मसाला तैयार है, जो कि बहुत मज़ेदार बना है, लेकिन बहुत झटपट। आलू को अच्छे से मैश कर देंगे, तभी तो आलू मसाला बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगा, ताकि सभी चीज़ें अच्छी से मिल जाएं। अभी हमने इसे मीडियम फ्लेम पर चला रखा है और इसमें मैं अभी डाल रही हूँ ये नमक, क्योंकि मैंने पहले नहीं डाला था तो मैंने इसी स्टेज पे डाला है। एक्चुअली में मुझे पहले नमक मिला ही नहीं था, तो इसीलिए मैंने इसमें अभी मिलाया है। सभी चीज़ों को मिला देंगे और इस पर डालेंगे हरी धनिया पत्ती, क्योंकि इसके बिना तो मज़ा ही नहीं आता। हरी धनिया पत्ती को डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और आलू मसाला हमारा रेडी है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और मसाले को अच्छे से मिला देंगे। अब ये दूसरी साइड हम बनाएंगे कोकोनट चटनी, जिसके लिए मैंने लिया था नारियल, और क्योंकि मेरे पास फ्रेश नारियल नहीं था तो मैंने तो मैंने यूज़ किया है ड्राई कोकोनट खोपरा बोलते हैं जिसे, और उसे ओवरनाइट सोक किया हुआ था वाटर में। अब इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून ये भुने हुए चने जो बिना छिलके वाले हैं। इसी तरह नारियल का भी हमने छिलका निकाल दिया था। आठ दस डालेंगे करी पत्ता एक हरी मिर्च मैंने आधी ली है और साथ में आधी इंच अदरक का टुकड़ा और आधी इंची ये इमली का हमने पीस लिया है और इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक और सभी चीज़ों को ब्लेंड करेंगे। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा वाटर और हरी धनिया पत्ती तीन चार टेबलस्पून डाल लें। सभी चीज़ों को मिलाने के बाद और इसमें आपको आधा कप के करीब पानी डालना होगा, लेकिन धीरे धीरे करके डालें। अगर आपको ड्राई खाने में अच्छी लगती है तो कम डालें और मेरी तरह से अगर अच्छी लगती है तो मैंने आधा कप के करीब डाला है। अब ये देखिए, एक तवे पर हमने लिया है एक चम्मच ऑयल और उसमें डालेंगे ये चना दाल। चना दाल को क्योंकि सबसे लेट कुक होती है इसलिए पहले डालें। इसी में हमने डाल दी एक चम्मच, आधी चम्मच उड़द दाल और साथ में मैंने ली है आधी छोटी चम्मच ही राई और एक चौथाई छोटी चम्मच ये ली है हींग। सभी चीज़ों को डाल लेंगे और जब सब कुछ तिड़कने लगेगा इसे अच्छे से हिलाएंगे। गैस को ऑफ कर देंगे ताकि आपका जो ये तड़का है ये जले नहीं। और अब गैस को ऑफ करने के बाद इसमें डालेंगे ये रेड चिली और साथ में ये करी लीव्स। अब इस तड़के को डालेंगे हमारी कोकोनट चटनी पर और इसे फाइनल टच दे देंगे। आप देख सकते हो चटनी तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है, खाने में भी मज़ेदार है और बिलीव मी खा के देखिएगा। अब डोसा बैटर रेडी है। इसमें डालेंगे नमक, स्वादानुसार डाल लीजिए और इसका घोल बनाएंगे। इस पेस्ट को पानी धीरे धीरे डालते हुए डोसा बैटर की तरह तैयार करेंगे। अभी क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा है तो धीरे धीरे करके पानी डालें और इसे मिलाएं। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच, छोटी चम्मच मीठा सोडा और एक चम्मच पानी डालकर घोल तैयार करेंगे। इसे धीरे धीरे करके मिलाएं। ये जितना अच्छा आप इसे फेंट देंगे ये डोसा उतना ही अच्छा बनेगा। तो अच्छे से फेंटें। अब गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई पर करें और तवा गरम करें, लेकिन गरम होने से पहले ही तवा को ग्रीस कर लें। ग्रीस करके तवा पर डालेंगे एक दो चम्मच पानी और उसे क्लीन करेंगे ताकि तवा ठंडा हो जाए और हम अपने डोसे का बैटर इस पर डाल सकें। गैस की फ्लेम को डोसा डालते वक्त मीडियम रखें।
स्टार्टिंग में हमने हाई की थी, जब तवा गर्म हो गया तो उसे पानी डालकर ठंडा किया, फिर उसके बाद इसे मीडियम पर करके डोसा फैलाएंगे और जब डोसा फैल जाएगा तो हम करेंगे हाई पर। फ्लेम को हाई कर दें क्योंकि इस डोसे को हाई फ्लेम पर ही बनाया जाता है, तभी ये क्रिस्पी बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। अब जब तक हमें ब्राउन चकती ना दिखने लगे इस डोसा को हम छेड़ेंगे नहीं, क्योंकि फ्लेम हाई है तो धीरे धीरे जल्दी ही आप देखोगे कि बिल्कुल ब्राउन होने लगेगा। और उस पर डाल देंगे एक छोटी चम्मच ऑयल, यानी कुछ ड्रॉप्स आप डाल दें ऑयल की। और देखो यहाँ से देखिए मैं दिल देख रही हूँ, हिल नहीं रहा, लेकिन अभी आप जादू देखना, ये जैसे ही ये क्रिस्पी हो जाएगा, ब्राउन हो जाएगा, तो जैसे ही हम इसको हिलाना चाहेंगे तो पूरा डोसा आपका एक मिनट में निकल जाएगा। डोसा देखिए बहुत ही क्रिस्पी बना है और मज़ेदार भी है। अब ये क्या करेंगे, जो मसाला है आलू का उसे इस पर इसी तरह रख लेंगे ताकि खाने में टेस्टी लगे। और डोसा तो बहुत मज़ेदार है, लेकिन गर्म भी बहुत है, तो धीरे से करके इसे इस तरह से राउंड कर देंगे। आपको दिखने में लग रहा है ना, ये डोसा जो है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। अभी मैं आपको चेक भी करवाऊंगी। ये मैंने दूसरा भी डोसा फैला लिया और बना लिया। इस तरह से आप डोसा बनाओगे तो आपको ये ऑथेंटिक डोसा वाला ही डोसा लगेगा, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार है। अब जल्दी से डोसे को हम राउंड कर देंगे और इसे तवे से निकाल लेंगे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा गर्म है और मैं इसे टच भी नहीं कर पा रही। लीजिए डोसा तो आ गया और अब हम देखते हैं कि अभी भी क्रिस्पी है या नहीं। अब हम इस डोसे को चेक करेंगे और ये देखिए ये कितना पतला और क्रिस्पी बना है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में अपने व्यूज़ शेयर करना ना भूलें। भाई इतनी गर्मी में ये डोसा बनाया है, एक लाइक तो हमारे लिए बनता है। खाकर ज़्यादा अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में तारीफ़ करना ना भूलें। तो फिर से मिलेंगे, बाय, टेक केयर।